राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एक कीटनाशक के बारे में। ये जो कीटनाशक है किसान भाइयों, टाटा कंपनी का आया है Takumi कीटनाशक। इसके बारे में एक कंप्लीट जानकारी मैं देने वाला हूँ। वीडियो मात्र तीन से चार मिनट की होगी, लेकिन संपूर्ण जानकारी देने की आपको पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। कितनी डोज इसकी लेनी है, कौन-कौन से कीटों पर ये अच्छे काम करता है, क्या इसकी डोज है, क्या इसकी कीमत है, क्या हम किसी अन्य फंगीसाइड या फिर कीटनाशक के साथ इसे मिला सकते हैं या फिर नहीं, रेन फास्ट एक्टिविटी इसकी क्या है और किस तरीके से हमारी फसलों पर कार्य करके हमारी फसलों को कीटों से बचा करके चलता है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी किसान भाइयों मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कीटनाशक है जो काफ़ी तेज़ी के साथ जो है कीटों का खात्मा करता है। बात करते हैं किसान भाइयों, इसके अंदर कौन सा टेक्निकल दिया गया है, कौन सा कंपोजिशन इसके अंदर डाला गया है या कौन सा साल्ट इसके अंदर डाला गया है। तो इसके अंदर किसान भाइयों आपको मिल जाता है Flubendamide 20% Wg फॉर्म के अंदर इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा, जो टाटा रिलीज कंपनी ने निकाला है, टाटा का Takumi कीटनाशक। डब्ल्यू जी मतलब वर्टेबल ग्रेनुअल फॉर्म में आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि दानेदार फॉर्म में ये आपको देखने को किसान भाइयों मिलेगा। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों किस तरीके से ये कार्य करता है, यानी कि फसलों पर जब हम इसका स्प्रे करेंगे तो स्प्रे करने के बाद किस तरीके से ये कार्य हमारी फसलों के ऊपर करता है। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम तरीके का कीटनाशक है, तो ये एक साथ कई तरीके से जो है कीटों को मार सकता है और एक साथ ये कई सारे कीटों को भी मार सकता है। तो यानी कि यदि ये इसे जो है इल्ली खा लेती है तो ये पेट में जाने के बाद उनके पेट के पूरे सिस्टम को ख़राब कर देता है और उसके बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। और यदि किसान भाइयों इसका स्प्रे इसके ऊपर पड़ जाता है तब भी ये बड़े आसानी के साथ जो है इल्लियों को या कीटों को मार सकता है। तीसरा किसान भाइयों, इसके खाने के बाद जो कीट का नर्वस सिस्टम होता है ये बिल्कुल बेकार हो जाता है। जो हमारा कीट होता है वो जो है लकवाग्रस्त हो जाता है और खाने पीने योग्य नहीं रहता, जिसके कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। अब बात करते हैं किसान भाई कौन-कौन से इल्लियों को या कौन-कौन से कीटों को ये कंट्रोल कर लेता है। तो किसान भाइयों ये जो है पत्ता लपेट को बड़े अच्छी तरीके से कंट्रोल कर लेता है, जो हमारे धान की फसल के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तना छेदक पर इसके काफ़ी शानदार और अच्छे रिजल्ट आपको देखने को किसान भाइयों मिल जाएंगे। फल भेदक इल्ली जो हमारे मिर्च के अंदर देखने को मिलेगी, टमाटर के अंदर देखने को मिलेगी, भिंडी के अंदर देखने को मिलेगी, तो इन पर भी इसके बेहतरीन रिजल्ट किसान भाइयों आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि बोल वर्म हमारी ज़्यादातर कपास की फसल के अंदर देखने को मिलती है, तो बोल वर्म पे भी किसान भाइयों टाटा के Takumi कीटनाशक का बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। डायमंड बैकमोथ को भी किसान भाइयों बड़े अच्छी तरीके से ये कंट्रोल कर लेता है। अब बात करते हैं कौन-कौन सी फसलों में हम इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो इसका स्प्रे आप तोरी, लौकी, भिंडी, गन्ना, धान, गेहूं या कोई भी हमारी सब्जी वर्गीय फसल हो, दाल, दाल वर्गीय फसल हो, या जितने भी रोग कीटों के बारे में मैंने आपको बताया, ये कीट आपको किसी भी फसल में लगे हुए दिखाई दें, आप उसी फसल के अंदर इसका स्प्रे कर सकते हैं। शानदार रिजल्ट किसान भाई आपको मिलने वाले हैं।
अब बात करते हैं किसान भाइयों इसकी डोज की, इसकी मात्रा की कितनी मात्रा लेकर के इसका स्प्रे हमें प्रति एकड़ करना है। तो 8 से लेकर 10 ग्राम मात्रा आपको इसकी लेनी होगी और 15 लीटर वाले पंप के अंदर डाल करके आप इसका स्प्रे करेंगे, बेहतरीन रिजल्ट किसान भाइयों निकाल करके देगा। यदि प्रति एकड़ की बात करूं तो 100 ग्राम आपको टाटा के Takumi कीटनाशक को लेना होगा और अपने टैंक के अंदर डाल करके आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। शानदार रिजल्ट आपको देखने को 100% मिल जाएंगे। बात करते हैं किसान भाइयों इसकी रेन फास्ट एक्टिविटी की, तो इसका स्प्रे करने के यदि 1 से 2 घंटे के बाद बरसात हो जाती है तब भी आपको इसके 90 से लेके 100% रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं किसान भाइयों इसकी रिजल्ट टाइम की, कितने दिन कितने टाइम तक ये आपकी फसल को कीटों से बचा करके चलता है। तो लगभग ये 13 से लेके 15 दिन तक आपकी फसलों को इन कीटों से बचा करके चलेगा। बात कर लेते हैं इसकी कीमत की, तो इसका जो 25 ग्राम का आपको पैक देखने को मिलेगा ये लगभग 180 से लेके 220 रुपये के आसपास देखने को मिल जाता है। तो इसे लेकर के आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी मिक्सचर की कि क्या हम इसे किसी अन्य फंगिसाइड या कीटनाशक के साथ मिला सकते हैं या फिर नहीं मिला सकते। तो बिल्कुल आप किसी भी अन्य फंगिसाइड और कीटनाशक के साथ इसे मिला करके स्प्रे कर सकते हैं, अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। उम्मीद है किसान भाइयों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। सब कुछ जानकारी मैंने इस वीडियो में दी है। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को राम राम जी।